नमस्कार दोस्तों स्वागताब कपी के साथ के यूटूब चैनल आज की वीडियो में हम आपको बहुती बहुती नॉलिज देने वाले हैं ताकि आपका जो है जुसर मिक्सर काफी लंबे टाइम तक चले जैसा कि आप लोगों को पता होगा जुसर मिक्सर इस टाइब का हर ग मिक्सर लेके आना है तो सबसे पहले आपने कौन सा टिप्स आजमाना है देख सकते हो आप इसको जैसे उल्टा करोगे आप जुसर मिक्सर को जैसे उल्टा करोगे तो आपके नीचे यहां पे एक नीचे साइड में एक बटन लगा होता है ठीक है दोस्तों यह बटन लेते हैं तो यह जल्दी से खराब हो जाता है क्योंकि बच्चों को इसके बारे में कुछ पता नहीं होता है और वो इसको ओन करके इसको यहां से कभी यह बटन दबाएंगे कभी यह बटन दबाएंगे तो इसके कारण क्या होता है जो जुसर मिक्सर का हमारा जो यह बटन है यह जल्दी से सोच खराब हो जाते हैं तो सबसे पहले आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है दूसरा टिप्स इसमें क्या है कि जब भी आपने जुसर मिक्सर को यूज करना है तो आपने ध्यान से देखना है यहाँ पे लॉक होते हैं यह देख सकते हो जैसे आप इसको उपर से यहाँ पे रखोगे तो यहाँ पे लॉक दिये होते हैं और आपने इस लॉक को ऐसे गुमाखे इसको लॉक करके फिर आपने इसको जुसर मिक्सर को चलाना है और आपने इसको उपर हमेसा थोड़ा सा हलका सा हाथ रखना है, ताकि आपकर जो ये ढककन है, जुसर-mixer को जब आप ओं करो, तो ये ढककन अपने से खुल के बाहर ना आए, कई वर क्या होता है, जब हम इसको चला देते हैं, तो यह जो ढकन है यह बाहर आ जाता है एकदम से और जो हमारा इसके अंदर समान पड़ा होता है वो एकदम से बाहर आ जाता है और हमारा जो नुकसान हो जाता है तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है जब भी आपने जुसर मिक्सर चलाना है तो हलका सा इसके उपर आपने हाथ रखना है ऐसे करके हाथ रखना है ताकि आपका जो डखना है ओटमेटिक से खुलेना और जब भी आपको इसको यूज करना है तो आपने हाथ तो उपर से हलका सा रखना ही रखना है पलस जब भी आपने यहां से सुच देख लेने हैं फोर सुच होते हैं यहां पे तो आपने यह फोर सुच का मतलब क्या है यहां पे आप चलाओगे यह जो सुच है इसको आप ओन करोगे तो हलका सा रेस चलेगा यह फिर इसके बाद आप इसको चल लाना इसको फिर आपने थोड़ी दिर चलने के बाद फिर आपने इसको मीडियम बे करना है फिर उसके बाद में आपने लास्ट में आपने हाई पे करना है और हाई पे करने के बाद सिंपल सा आपने रैड़ पतन को दावना है और इसको हाथ को अटा के आपने इसका जो जो म अंब्तुब्त करना है और आपने छोड़ दिना और शूप primeiro कपड़े से इसको साफ कर देना है ताकि मोटर या यह जो सच्च नहीं आपके सफ रहे साफ नहीं ठीक दोस्तों और आपने जब भी ये mixture machine लेनी है company की लेनी है ताकि आपकी जो है लंबे time तक चले अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like, share, subscribe जरूर करना ताकि हम ऐसे ही नए से नए वीडियो आपके लिए बनाते रहें और आप लोगों की help करते रहें तो दोस्तों ये 3 tips जो है आपको मैंने बता दिये है और जो 4 tips है वो क्या है? कि आपने जब भी इसको वाश करना है इसको आपने जग को जब भी वाश करना है तो आपने एक चीज का ध्यान रखना है तो machine को उपर लगाते ही क्या होगा हम यहां से इसको on करेंगे और on करने के साथ साथ यह चलने लगेगा चलते ही जो इसके अंदर पानी पड़ा होगा वो hit हो जाएगा और hit पानी होने के कारण जो हमारी यह जो motor है यहाँ पे जो छोटी सी plastic की motor लगी हुई है पसंद आयागा दोस्तों अबर वीडियो में नए हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करना मत भूलें धन्यवाद जाहिन